दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में कोरोना कहर के बीच नीतीश सरकार जल्द निकालेगी bumper vacancy, health minister Mangal Pandey ने दिया ये बयान। जी हाँ, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि मुख्यमंत्री के निर्देश पर मानव बल बढ़ाने की दिशा में स्वास्थ्य विभाग ने तेजी से कार्रवाई की है।
बयान।
विभाग द्वारा राज्य के सरकारी चिकित्सा महाविद्यालय से पीजी व डिप्लोमा पास डॉक्टरों से बंद पत्र के अधीन तीन वर्षीय अनिवार्य सेवा के कुल उन्नीस सौ पंचानवे फ्लोटिंग पदों के सृजन की स्वीकृति दी है। इन डॉक्टरों को जल्द ही नियोजित किया जाएगा। सरकार ऐसे डॉक्टरों को प्रति माह बिरासी हजार मानदेय देगी। बड़ी खबर, होम आइसोलेशन में रहने वाले खाएंगे सरकारी भोजन, सीएम नीतीश कुमार बोले हर प्रखंड में खुलेगी सामुदायिक रसोई। हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने निर्देश दिया है कि हर प्रखंड में सामुदायिक रसोई खोली जाए ताकि अधिक से अधिक जरूरतमंद इसका लाभ उठा सके। साथ ही उन्होंने सामुदायिक रसोई के जरिए होम आइसोलेशन में रहने वाले कोरोना मरीजों और उनके परिजन को भी भोजन उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। सामुदायिक रसोई में आने वाले बच्चे बच्चियों के लिए दूध की भी व्यवस्था करने को कहा है। अस्पतालों में भर्ती मरीज के परिजनों को पहले ही सामुदायिक रसोई के माध्यम से भोजन उपलब्ध कराया जा रहा है। खबर, बिहार में अब खुद तैयार कर सकेंगे बिजली बिल, मिस कॉल करने पर मिलेगा पूरा ब्यौरा, मिलेगी छूट। ऑनलाइन बिल भुगतान की सुविधा तो बिजली विभाग उपभोक्ताओं को पहले से ही दे रही है और अब उन्हें खुद से बिल जनरेट करने की भी व्यवस्था करा दी है। लॉकडाउन के कारण बिजली का बिल घर नहीं पहुंच रहा है तो इस नई सुविधा व्यवस्था से परेशानी दूर हो जाएगी। वहीं सेल्फ बिलिंग की सुविधा प्रदान करने से उपभोक्ताओं की रीडिंग से जुड़ी शिकायतें भी समाप्त हो सकेगी। दरअसल लॉकडाउन के दौरान मीटर रीडर का घर घर जाना संभव नहीं है, इस कारण उपभोक्ताओं को बिजली बिल जनरेट करने का विकल्प उपलब्ध कराया गया। बिजली उपभोक्ता सुविधा ऐप के माध्यम से अपना बिल जनरेट कर सकेंगे। ऑनलाइन भुगतान भी इस ऐप के जरिए घर बैठे कर पाएंगे। अंतिम बिल जारी होने के पैंतीस दिन पूरा होने पर बिजली बिल बनाने का प्रावधान है। आपको बता दें कि बिजली विभाग मिस कॉल करने पर बिल उपलब्ध कराने की भी, भी सुविधा दे रहा है। बिजली बिल मोबाइल पर मिलेगा, इसके लिए केवल seven triple six double zero double eight double three number पर मिस कॉल करना होगा। यह सुविधा केवल रजिस्टर्ड नंबर पर उपलब्ध है। बड़ी खबर, अब पटना होकर चलेगी बुलेट ट्रेन, केंद्र सरकार ने शुरू की तैयारी, जल्द होगा सर्वे। जी हां, केंद्र सरकार बिहार के राजधानी पटना को भी बुलेट ट्रेन की सौगात देने की तैयारी कर रही है। केंद्र ने बुलेट ट्रेन के एक नए रूट की तैयारी शुरू की है। इसमें पटना समेत बिहार के कुछ और जिले शामिल है। जल्द ही इसका सर्वे का काम शुरू होने वाला है। रेलवे सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक वाराणसी से हावड़ा तक नए बुलेट ट्रेन रूट की तैयारी शुरू कर दी गई है। वाराणसी के मडवाडी स्टेशन से हावड़ा तक हाई स्पीड बुलेट ट्रेन चलाने के लिए नए कॉरिडोर के निर्माण का फैसला लिया गया है। सरकार ने इस बुलेट रूट के लिए सर्वे एजेंसी को नियुक्त कर दिया है। वहीं आपको बता दें कि रेलवे सूत्रों के मुताबिक वाराणसी से हावड़ा तक का यह बुलेट ट्रेन रूट बिहार के कई स्टेशनों को जोड़ेगा। इसमें बिहार के बक्सर, पटना, बोधगया के साथ साथ झारखंड के बरही, धनबाद और बंगाल के आसनसोल, दुर्गापुर और बर्दवान शामिल होंगे। खबर राज्य में पटना सहित 19 जिलों के लिए मौसम विभाग का अलर्ट, आकाशीय बिजली गिरने की भी चेतावनी। जी हाँ, मौसम विभाग ने पटना, भोजपुर, बक्सर, सिवान, गोपालगंज, सारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली, जहानाबाद, सीतामढ़ी, सिवांदा, शेखपुरा, गया, नवादा, समस्तीपुर, लखीसराय और जमुई को लेकर अगले 24 घंटे तक अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग का कहना है कि इन जिलों में आकाशीय बिजली गिरने के साथ वज्रपात और बारिश की संभावना है। बड़ी खबर, बिहार में नौकरी के नाम पर ठगी, सात कैटेगरी में चार हजार पदों के लिए शुल्क के साथ मांगा जा रहा है ऑनलाइन आवेदन। राज्य स्वास्थ्य समिति के नाम पर ठगों ने सात कैटेगरी में स्वास्थ्य कर्मियों के करीब चार हजार पदों पर नियुक्ति का फर्जी विज्ञापन निकाल दिया है। साथ ही पंद्रह मई से शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन मंगवाना भी शुरू कर दिया है। अंतिम तिथि उनतीस मई तक रखा गया है। इसके लिए सामान्य वर्ग के पुरुष आवेदक से सात सौ रुपये और महिला से साढ़े तीन सौ रुपये आवेदन शुल्क मांगे जा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह वेबसाइट राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार की वेबसाइट के जैसे ही दिखती है। ठगों ने इसका नाम state health society Bihar dot com रखा है। राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार ने इस विज्ञापन को फर्जी बताते हुए इससे लोगों को सावधान रहने की अपील की है। इस पर संज्ञान लेते हुए स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने एफआईआर कर ठगों पर कार्रवाई करने की बात कही है। खबर, बिहार में अब खुद तैयार कर सकेंगे बिजली बिल, मिस कॉल करने पर मिलेगा पूरा ब्यौरा, मिलेगी छूट। ऑनलाइन बिल भुगतान की सुविधा तो बिजली विभाग उपभोक्ताओं को पहले से ही दे रही है और अब उन्हें खुद से बिल जनरेट करने की व्यवस्था करा दी है। लॉकडाउन के कारण बिजली का बिल घर नहीं पहुंच रहा है तो इस नई सुविधा व्यवस्था से परेशानी दूर हो जाएगी। वहीं सेल्फ बिलिंग की सुविधा प्रदान करने से उपभोक्ताओं की रीडिंग से जुड़ी शिकायतें भी समाप्त हो सकेगी। दरअसल लॉकडाउन के दौरान मीटर रीडर का घर घर जाना संभव नहीं है, इस कारण उपभोक्ताओं को बिजली बिल जनरेट करने का विकल्प उपलब्ध कराया गया। बिजली उपभोक्ता सुविधा ऐप के माध्यम से अपना बिल जनरेट कर सकेंगे। ऑनलाइन भुगतान भी इस ऐप के जरिए घर बैठे कर पाएंगे। अंतिम बिल जारी होने के 35 दिन पूरा होने पर बिजली बिल बनाने का प्रावधान है। आपको बता दें कि बिजली विभाग मिस कॉल करने पर बिल उपलब्ध कराने की भी, भी सुविधा दे रहा है। बिजली बिल मोबाइल पर मिलेगा। इसके लिए केवल seven triple six double zero double eight double three number पर मिस कॉल करना होगा। यह सुविधा केवल रजिस्टर्ड नंबर पर उपलब्ध है।
बड़ी खबर, बिहार में चार दशमलव उन्नीस प्रतिशत हुई संक्रमण दर, आज मिले पाँच हजार आठ सौ इकहत्तर नए कोरोना संक्रमित, इतने सैंपल की हुई जांच। बिहार में कोरोना महामारी के संक्रमण की दर में और गिरावट आई है। पिछले 24 घंटे में राज्य में कोरोना संक्रमण दर चार दशमलव उन्नीस फीसदी रही, जबकि एक दिन पूर्व संक्रमण दर चार दशमलव बत्तीस फीसदी थी। इस प्रकार पिछले 24 घंटे में संक्रमण दर में जीरो दशमलव तेरह फीसदी की कमी आई है। पिछले 24 घंटे में राज्य में पाँच हजार आठ सौ इकहत्तर नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई, जबकि इस दौरान एक लाख चालीस हजार सत्तर सैंपल की कोरोना जांच की गई।
वहीं।
आपको बता दें कि पटना में सर्वाधिक बारह सौ इक्यासी नए संक्रमित की पहचान की गई है। इसके अलावा राज्य के 22 जिलों में 100 से अधिक नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। अररिया में एक सौ उनहत्तर, बांका में एक सौ बत्तीस, बेगूसराय में दो सौ उनचास, भागलपुर में एक सौ सैंतीस, दरभंगा में एक सौ पैंतालीस, पूर्वी चंपारण में एक सौ बिरानवे, गया में दो सौ बत्तीस, गोपालगंज में एक सौ उनचालीस, कटिहार में एक सौ पैंतीस, किशनगंज में एक सौ बीस, मधेपुरा में एक सौ चार, मधुबनी में एक सौ उनचालीस, मुंगेर में एक सौ चौरासी, मुजफ्फरपुर में तीन सौ छप्पन, नालंदा में दो सौ सत्रह, पूर्णिया में एक सौ बिरासी, सहरसा में एक सौ सात, समस्तीपुर में दो सौ अंठावन, सारण में एक सौ पच्चीस, शिवहर में एक सौ अट्ठाईस, सुपौल में एक सौ इक्यानवे और पश्चिमी चंपारण में एक सौ तीन नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। और अंत की बड़ी खबर, अब आप खुद कर सकते हैं कोरोना की जांच। केमिस्ट शॉप पर शुरू होने जा रहा है कोरोना होम टेस्टिंग किट की बिक्री। जी हां, अब कोरोना की रैंडम जांच के लिए आपको ना तो स्वास्थ्य केंद्रों में जाने की आवश्यकता होगी और ना ही सैंपल कलेक्शन के लिए किसी को घर बुलाने की जरूरत है। आप खुद ही आसानी से कोरोना की जांच कर पाएंगे। अब घर में कोविड जांच के लिए पहले टेस्टिंग किट कोविसेल्फ अगले सप्ताह के अंत तक बाजार में उपलब्ध होगी। पुणे के माई लैब डिस्कवरी सॉल्यूशंस के डायरेक्टर सुदीप जैन ने न्यूज एजेंसी एएनआई को यह जानकारी दी है। यह पहली होम टेस्टिंग किट है जिसे देश में इस्तेमाल के लिए Indian council of medical research ने मंजूरी दी है। साथ ही आपको बता दें कि कोविशील्ड किट की कीमत ढाई सौ रुपये होगी, जिसमें टैक्स शामिल है। किट के साथ एक मैनुअल होगा जिसमें बताया जाएगा कि बिना किसी स्वास्थ्य कर्मी की मदद के लिए आप कैसे खुद की कोरोना जांच कर सकते हैं।